Teachers Academy. तो आज हम बात करने वाले हैं हिंदी के एक इंपॉर्टेंट टॉपिक के बारे में। तो रस के बारे में बात करेंगे। रस के कुछ इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस लिए हैं हमने, टॉप हंड्रेड क्वेश्चंस को डिस्कस करेंगे यहाँ पर, और इसको डिटेल में आपने पढ़ ही लिया होगा। तो ऐसी तो मैं आपसे उम्मीद रखती हूँ, क्योंकि अब पेपर में ज़्यादा टाइम नहीं बचा है यूपीटीईटी के, कम ही टाइम बचा है, एक हफ्ता ही टाइम है। तो इसलिए लास्ट टाइम पर एक हम क्विक रिवीजन सीरीज चला रहे हैं, जिसमें मैं हिंदी का आज ये टॉपिक है जो रस, उसकी कुछ क्वेश्चंस कराऊंगी यहाँ पर। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। Start with the first question. <clears throat> पहला क्वेश्चन है, शांत रस का स्थायी भाव है। शांत रस का स्थायी भाव क्या होता है? ऑप्शन ए है वैराग्य, ऑप्शन बी है क्षमा, ऑप्शन सी है दया, ऑप्शन डी है निर्वेद। तो कौन सा रस होगा इसका स्थायी भाव क्या होगा शांत रस का? निर्वेद। क्या हो जाएगा इसका आंसर? निर्वेद, <clears throat> ऑप्शन डी। नेक्स्ट क्वेश्चन पर बढ़ते हैं अब हम। किस रस का स्थायी भाव रति है? रति किसका स्थायी भाव है, हमें ये बताना है। तो ऑप्शन ए है भक्ति रस, ऑप्शन बी है श्रृंगार रस, और ऑप्शन सी है दोनों का, ऑप्शन डी है दोनों का नहीं। <clears throat> तो स्थायी भाव जो है रति, वो किसका है? वैसे तो श्रृंगार रस का है, लेकिन श्रृंगार रस को भक्ति रस भी कह दिया जाता है, इसलिए इसका क्या आंसर हो जाएगा? दोनों का, यानी ऑप्शन डी। क्या आंसर हो जाएगा इसका? Option D. नेक्स्ट क्वेश्चन पर बढ़ते हैं हम। हिंदी काव्य रसों की कुल संख्या है। हिंदी में काव्य रसों की संख्या बतानी है हमें। ऑप्शन ए है ग्यारह, ऑप्शन बी है दस, ऑप्शन सी है नौ, ऑप्शन डी क्या है आठ। तो कितनी संख्या है रसों की? रसों की संख्या है नौ। क्या आंसर हो जाएगा इसका? Option C. नेक्स्ट क्वेश्चन पर बढ़ते हैं हम। यशोदा हरि पालने झुलावे, हलरावे दुलराए मलहावे, जोई सोई कछु गावे, इस अवतरण में कौन सा रस है? यशोदा हरि पालने झुलावे, यानी क्या है? यशोदा जी क्या कर रही हैं? हरि यानी कृष्ण को, कान्हा को झुला रही हैं झूले में। तो इसमें कौन सा रस दिख रहा है हमें? पहले ऑप्शन देख लेते हैं हम। <clears throat> ऑप्शन ए है श्रृंगार रस, ऑप्शन बी है वात्सल्य रस, ऑप्शन सी क्या है शांत रस, ऑप्शन डी है करुण रस। तो कौन सा रस हो जाएगा इसमें? वात्सल्य रस। नेक्स्ट क्वेश्चन पर बढ़ते हैं हम।
उत्साह स्थायी भाव से किस रस की निष्पत्ति होती है? ऑप्शन ए क्या कह रहा है? शांत रस से। ऑप्शन बी है भयानक रस, ऑप्शन सी है रौद्र रस, ऑप्शन डी क्या है? वीर रस। तो उत्साह का स्थायी भाव हमें बताना है। उत्साह रस जो है उसका स्थायी भाव होता है, उत्साह रस जो है किसका स्थायी भाव है? वीर रस का। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? वीर रस, यानी ऑप्शन डी। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं हम। नभ में झपटत बाज लखी भूल्यो सकल प्रपंच, कांपती तनु व्याकुल नयन लावक हिल्यो ने रंच। तो इसमें हमें इस उदाहरण में क्या करना है, कौन सा रस है ये बताना है। तो ऑप्शन ए कह रहा है रौद्र रस, ऑप्शन बी बीभत्स रस, ऑप्शन सी भयानक रस और ऑप्शन डी क्या है? वीर रस। तो इसमें क्या ऑप्शन हो जाएगा? बीभत्स रस। बीभत्स रस का स्थायी भाव क्या होता है? जुगुप्सा या फिर घृणा। इसका आंसर क्या हो जाएगा? Option B. नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं अब हम। निशिचरहीन करहूँ मही भुज उठाई पन कीन, सकल मुनहिन के आश्रमन जाई जाई सुख दीन। उपर्युक्त उदाहरण में किस रस की निष्पत्ति हुई है? ऑप्शन ए कह रहा है करुण रस, ऑप्शन बी है वीर रस, ऑप्शन सी क्या है रौद्र रस, ऑप्शन डी क्या है भयानक रस। तो इस उदाहरण को हम पहले तो इसका भावार्थ देखते हैं। भुज उठाई यानी पहले हम इसी लाइन में देख लेते हैं, भुज उठाई तो यानी भुजाएं उठाई, तो इसमें कौन सा रस हो जाएगा हमारा? वीर रस। ऑप्शन बी इसका आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं अब हम। गुरु गोविंद तो एक है दूजा यह आकार, आपा मेटी जीवती मरे तो पावे कर तारा करतार। उपर्युक्त दोहे में किस रस का परिपाक हुआ है? ऑप्शन ए क्या कह रहा है? संयुक्त रस, श्रृंगार रस, ऑप्शन बी है करुण रस, ऑप्शन सी क्या है अद्भुत रस, ऑप्शन डी क्या है शांत रस। तो इसमें कौन सा रस हो जाएगा हमारा? शांत रस। ऑप्शन डी इसका सही आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं अब हम। रौद्र रस का स्थायी भाव है, रौद्र रस का स्थायी भाव बताना है हमें। ऑप्शन ए है क्रोध, ऑप्शन बी क्या है विस्मय रस, ऑप्शन सी है शोक रस, ऑप्शन डी क्या है भय रस।
तो भय रस तो खैर कोई होता ही नहीं है इसमें। तो ऑप्शन ए जो है इसका सही आंसर हो जाएगा क्रोध रस। रौद्र रस का स्थायी भाव क्या हो जाएगा? क्रोध रस। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं हम। क्वेश्चन क्या कह रहा है? शोक किस रस का स्थायी भाव है? ऑप्शन ए है शांत रस, ऑप्शन बी है करुण रस, ऑप्शन सी क्या है हास्य रस, ऑप्शन डी है वीर रस। तो शोक किस रस का स्थायी भाव है? किस रस का स्थायी भाव है? करुण रस का। और शांत रस का स्थायी भाव क्या हो जाएगा? निर्वेद। हास्य रस का हास, वीर रस का उत्साह। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? Option B. Next question पर चलते हैं अब हम। किस रस को रसराज कहा जाता है? श्रृंगार रस को, वीर रस को, या फिर हास्य रस को, या ऑप्शन डी उपर्युक्त में से कोई नहीं। तो किस रस को रसराज कहा गया है? श्रृंगार रस को कहा गया है। श्रृंगार रस को जो है रसपति भी कहा जाता है या रसराज भी कहते हैं, और श्रृंगार रस को सर्वश्रेष्ठ रस माना गया है सभी रस में। तो ऑप्शन ए इसका सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं हम। अब लो नसान ही अब ना नसोह में कौन सा रस है? ऑप्शन ए क्या कह रहा है? शांत रस, और ऑप्शन बी है करुण रस, ऑप्शन सी क्या है? भक्ति रस, ऑप्शन डी है अद्भुत रस। तो अवलो नसानी अब ना नसोह में कौन सा रस हो जाएगा? शांत रस। शांत रस का स्थायी भाव क्या होता है? निर्वेद। और करुण रस का शोक। भक्ति रस का स्थायी भाव, भक्ति रस हो या श्रृंगार रस हो तो उसका स्थायी भाव क्या हो जाएगा? रति। अद्भुत रस का स्थायी भाव क्या हो जाएगा? विस्मय या फिर आश्चर्य। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं अब हम। कंकड़ किंकड़ी नुपुर धुनि सुनि, कहत लखन सन राम हृदय गुनी, मानहु मद दुंदुभि दीनी, मनसा विश्व विजय कह कीन्ही, तात जनक तनया यह सोई, धनुष यज्ञ जेहि कारण होई। इन पंक्तियों में जनक तनया है। अब देखिए इसके लिए थोड़ा सा आपको पढ़ना पड़ेगा ये बताने के लिए, और अभी हमारे पास ज़्यादा टाइम तो है नहीं पढ़ने के लिए, तो इसलिए कुछ चीज़ें ऐसी हैं जो पेपर के लिए हमें याद ही कर ली कर लेनी चाहिए तो अच्छा होगा। तो इसमें क्या पूछा है, इन पंक्तियों में जनक तनया क्या है? जनक तनया क्या है? ऑप्शन ए क्या है? अनुभाव, ऑप्शन बी आश्रय, ऑप्शन सी क्या है? विषय, ऑप्शन डी क्या है? उद्दीपन। तो जनक तनया क्या हो जाएगा? विषय हो जाएगा। ऑप्शन सी इसका सही आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं अब हम।
स्थायी भाव की कुल संख्या है। ऑप्शन ए है नौ, ऑप्शन बी क्या है दस, ऑप्शन सी ग्यारह, ऑप्शन डी बारह। तो स्थायी भावों की संख्या कितनी होती है? नौ। स्थायी भावों की संख्या कितनी मानी गई है? नौ। ऑप्शन ए इसका सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पर चलते हैं अब हम। शांत रस का स्थायी भाव क्या है? शांत रस का स्थायी भाव बताना है इसमें हमें। ऑप्शन ए है जुगुप्सा, ऑप्शन बी क्या है क्रोध, ऑप्शन सी है शोक रस, ऑप्शन डी क्या है निर्वेद रस। तो शांत रस का स्थायी भाव क्या होता है? निर्वेद रस। जुगुप्सा रस के, जुगुप्सा जो स्थायी भाव होता है वो होता है बीभत्स रस का। क्रोध का जो स्थायी भाव होता है, क्रोध जो है स्थायी भाव किसका है? वो है रौद्र रस का। और शोक स्थायी भाव किसका है? करुण रस का। निर्वेद किसका है? शांत रस का स्थायी भाव है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? Option D. नेक्स्ट क्वेश्चन पर हम चलते हैं। श्रृंगार रस का स्थायी भाव क्या है? ऑप्शन ए है उत्साह रस, ऑप्शन बी है शोक रस, ऑप्शन सी है हास्य रस और ऑप्शन डी क्या है रति रस। श्रृंगार का क्या बताना है हमें? स्थायी भाव बताना है। तो ऑप्शन डी रति रस इसका क्या हो जाएगा? सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी। नेक्स्ट क्वेश्चन पर बढ़ते हैं हम। विस्मय स्थायी भाव किस रस में होता है? ऑप्शन ए है हास्य रस, ऑप्शन बी है शांत रस, ऑप्शन सी सी क्या है अद्भुत रस, ऑप्शन डी क्या है बीभत्स रस। तो विस्मय स्थायी भाव किस रस में होता है? विस्मय होता है अद्भुत में, अद्भुत रस में। विस्मय या फिर आश्चर्य स्थायी भाव जो होता है वो किसका होता है? अद्भुत रस का। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? Option C. नेक्स्ट क्वेश्चन पर हम बढ़ते हैं। किलक अरे मैं नेह निहारूं, इन दांतों पर मोती वारूं। तो इसमें कौन सा रस हो जाएगा? देखते हैं। वीर रस, ऑप्शन बी शांत रस, ऑप्शन सी क्या है वात्सल्य रस, ऑप्शन डी क्या है हास्य रस। तो किलक अरे मैं नेह निहारूं, इन दांतों पर मोती वारूं। तो इसमें ये जो लाइन है इनका भावार्थ देखते हैं पहले क्या होगा। जब कृष्ण जी जो होते हैं बाल्यावस्था में जब अपना किलक यानी हंसते हैं तो यशोदा माँ बोलती हैं इन दांतों पर मैं मोती वारूं। तो इसमें कौन सा रस हो जाएगा? वात्सल्य रस हो जाएगा। कौन सा रस होगा? वात्सल्य रस। ऑप्शन सी इसका सही आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पर बढ़ते हैं हम।
अति मलिन वृषभानु कुमारी अधोमुख रहती उरद नाही, चितवत चितवत ज्यों गत हारे थकित जुआरी, छूटे चिहुर बदन कुमलानी, ज्यों नलिनी हिमकर की मारी। इन पंक्तियों में कौन सा रस है? तो ऑप्शन ए क्या है? हास्य रस। ऑप्शन बी है करुण रस। ऑप्शन सी क्या है? विप्रलंब रस, श्रृंगार रस और डी क्या है? संयोग श्रृंगार रस। तो इसमें क्या है? अति मलिन वृषभानु कुमारी अधोमुख रहती उरद नहीं, यानी उरद ने, ऊधो ने जब राधा जी यानी वृषभानु कुमारी यानी राधा जी का जब मुख देखा, मलिन मुख, तो वो क्या हो गए? देखकर उन्हें उनका बदन जो हो गया कुम्हलाने लगा। तो इसमें कौन सा रस हो जाएगा? इसमें हो जाएगा विप्रलंब श्रृंगार रस, क्योंकि राधा जी का क्या था, एक वियोग हो गया था, वियोग किससे? श्री कृष्ण से, इसलिए इसमें क्या हो जाएगा? विप्रलंब श्रृंगार रस। ऑप्शन सी इसका सही आंसर हो जाएगा। सर्वश्रेष्ठ रस किसे माना जाता है? तो सर्वश्रेष्ठ रस किसको मानते हैं? ऑप्शन ए है रौद्र रस, ऑप्शन बी है श्रृंगार रस, ऑप्शन सी है करुण रस, ऑप्शन डी क्या है? वीर रस। तो सर्वश्रेष्ठ रस मानते हैं श्रृंगार रस को। कौन सा सर्वश्रेष्ठ रस है? श्रृंगार रस, ऑप्शन बी। नेक्स्ट क्वेश्चन पर बढ़ते हैं हम। कवि बिहारी मुख्यतः किस रस के कवि हैं? ऑप्शन ए है करुण रस, ऑप्शन बी है भक्ति रस, ऑप्शन सी क्या है? श्रृंगार रस, ऑप्शन डी है वीर रस। तो कवि बिहारी ने जो अपने दोहे लिखे हैं ज़्यादातर वो लिखे हैं श्रृंगार रस में। किसमें लिखे हैं? श्रृंगार रस में। ऑप्शन सी इसका सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पर बढ़ते हैं हम। मेरो तो गिरधर गोपाल दूसरा ना कोई, जाके सिर मोर मुकुट मेरो पति सोई। ये किसने लाइन बोली है? ये बोली है मीराबाई ने। किसके लिए? गिरधर गोपाल के लिए बोली है। तो इसमें कौन सा रस हो जाएगा? इसमें पहला ऑप्शन क्या है? शांत रस। ऑप्शन बी है श्रृंगार रस। ऑप्शन सी क्या है? करुण रस। ऑप्शन डी है हास्य रस। तो इसमें कौन सा आंसर हो जाएगा? ऑप्शन बी यानी श्रृंगार रस हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? शोभित कर नवनीत लिए घुटरेणु चलत रेणु तन मंडित मुख दधि लेप किए। इन पंक्तियों में कौन सा रस है? तो ऑप्शन ए क्या है? श्रृंगार रस। ऑप्शन बी क्या है? हास्य रस। ऑप्शन सी क्या है? करुण रस। ऑप्शन डी क्या है? वात्सल्य रस।
तो <clears throat> शोभित कर नवनीत लिए घुटरनु चलत, तो ये लाइन जो बोली गई है किसके लिए है? यानी कान्हा जी, यानी बाल्यावस्था में जब कृष्ण जी घुटनों के बल चल रहे हैं और मुखी दधि लेप लिए, यानी मुख पर दही का लेप लिए चल रहे हैं, तो इसमें कौन सा रस हो जाएगा? वात्सल्य रस, यानी ऑप्शन डी इसका सही आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पर बढ़ते हैं अब हम। तो क्वेश्चन है, रसोत्पत्ति में आश्रय की चेष्टाएं क्या कही जाती हैं? ऑप्शन ए है विभाव, ऑप्शन बी है आलंबन और ऑप्शन सी क्या है अनुभाव, ऑप्शन डी है उद्दीपन। तो रसोत्पत्ति में, रस की उत्पत्ति में आश्रय की चेष्टाएं कही जाती हैं अनुभाव, ऑप्शन सी इसका सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पर बढ़ते हैं अब हम। टा ठा डा ढा वर्णों के प्रयोग का संबंध काव्य से किस गुण से है? ऑप्शन ए है माधुर्य, ऑप्शन बी क्या है ओज, ऑप्शन सी है प्रसाद और ऑप्शन डी क्या है इनमें से कोई नहीं। तो इसका सही आंसर क्या होगा? ओज। इनका संबंध किससे है? काव्य के ओज गुण से है। नेक्स्ट क्वेश्चन पर बढ़ते हैं हम। माधुर्य गुण का किस रस में प्रयोग होता है? ऑप्शन ए है शांत रस, ऑप्शन बी है श्रृंगार रस, ऑप्शन सी क्या है भयानक रस, ऑप्शन डी है रौद्र रस। तो माधुर्य गुण का किस रस में प्रयोग होता है? श्रृंगार रस में। किसमें प्रयोग होता है? श्रृंगार रस में। ऑप्शन बी इसका सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पर बढ़ते हैं अब हम। प्रिय पति वह मेरा प्यार, वह मेरा प्राण प्यारा कहाँ है? दुख जल निधि डूबी का सारा सहारा कहाँ है? तो ये क्या है? दुख। पहले तो यही एक शब्द देख लेते हैं, इसमें क्या है, इन पंक्तियों में कौन सा स्थायी भाव पूछा गया है। तो ऑप्शन ए है विस्मय, ऑप्शन बी क्या है रति, ऑप्शन सी क्या है शोक, ऑप्शन डी क्या है क्रोध है। तो दुख, दुख यानी करुणा, करुणा यानी करुण रस। तो करुण रस का जो स्थायी भाव होता है वो क्या होता है? शोक। तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? शोक। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर बढ़ते हैं अब हम। रस कितने प्रकार के होते हैं? ऑप्शन ए है तीन, ऑप्शन बी है सात, ऑप्शन सी है आठ, ऑप्शन डी क्या है नौ। तो रस के कितने प्रकार बताए गए हैं? रस के प्रकार बताए गए हैं नौ। तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? Option D. नेक्स्ट क्वेश्चन पर बढ़ते हैं अब हम।
ऊधो मोही ब्रज बिसरत नाही, हंस सुता की सुंदर कगरी और द्रुमन की छाही। इन पंक्तियों में कौन सा रस है? ऑप्शन ए क्या है? श्रृंगार रस। ऑप्शन बी क्या है? हास्य रस। ऑप्शन सी क्या है? वीर रस। और ऑप्शन डी क्या है? करुण रस। तो इसमें कौन सा रस हो जाएगा? ऊधो मोही ब्रज बिसरत नाही में वियोग श्रृंगार रस। श्रृंगार रस तो है, पर श्रृंगार रस में कौन सा? वियोग श्रृंगार रस हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? हिंदी साहित्य का नौवां रस कौन सा है? ऑप्शन ए क्या है? भक्ति रस। ऑप्शन बी क्या है? वात्सल्य रस। ऑप्शन सी है शांत रस। ऑप्शन डी क्या है? करुण रस। तो हिंदी साहित्य का नौवां रस पूछा गया है। नौवां रस है शांत रस। शांत रस क्या है? हिंदी साहित्य का नौवां रस है। शांत रस का स्थायी भाव क्या हो जाएगा? निर्वेद। क्या हो जाएगा? निर्वेद इसका स्थायी भाव हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पर बढ़ते हैं हम। वाक्यम रसात्मकम काव्यम किसका कथन है? ऑप्शन ए है विश्वनाथ, ऑप्शन बी क्या है राजशेखर, ऑप्शन सी क्या है श्रीहर्ष, ऑप्शन डी है भाष। तो इसमें क्या हो जाएगा? ऑप्शन ए इसका सही आंसर हो जाएगा। किसका कथन है ये? विश्वनाथ, यानी ऑप्शन ए इसका सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पर बढ़ते हैं हम। मन की उतप्त वेदना मन ही मन में बहती थी, चुप रहकर अंतर मन में कुछ मौन व्यथा कहती थी। दुर्गम पथ पर चलने का वो संबल छूट गया था, अविचल अविकल वह प्राणी भीतर से टूट गया था। तो इसमें क्या करना है? उपर्युक्त काव्य पंक्तियों में कौन सा रस अभिव्यंजित हो रहा है ये बताना है हमें। तो ऑप्शन ए क्या है? शांत रस। ऑप्शन बी है वियोग श्रृंगार रस। ऑप्शन सी क्या है? करुण रस। ऑप्शन डी क्या है? वात्सल्य रस। तो कौन सा रस है इसमें? करुण रस। करुण रस का जो स्थायी भाव होता है वो क्या होता है? शोक। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन सी यानी करुण रस हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पर बढ़ते हैं अब हम। वीर रस का स्थायी भाव क्या होता है? ऑप्शन ए क्या है? ऑप्शन ए है रति, ऑप्शन बी है उत्साह, ऑप्शन सी है हास्य और ऑप्शन डी क्या है? क्रोध। तो वीर रस का क्या बताना है हमें? स्थायी भाव बताना है। वीर रस का स्थायी भाव होता है उत्साह। क्या होता है इसका स्थायी भाव? उत्साह। रति किसका स्थायी भाव होता है? श्रृंगार रस का। और ऑप्शन सी में क्या दिया है? हास्य। हास्य किसका स्थायी भाव होता है? हास्य रस का। और ऑप्शन डी में दिया है क्रोध। क्रोध किसका स्थायी भाव होता है? रौद्र रस का स्थायी भाव होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन पर बढ़ते हैं हम।
किस रस को रसराज कहा जाता है? ऑप्शन ए है श्रृंगार रस, ऑप्शन बी है हास्य रस, ऑप्शन सी क्या है वीर रस, ऑप्शन डी क्या है शांत रस। तो रसराज किस रस को कहा जाता है? रसराज कहा जाता है श्रृंगार रस को। श्रृंगार रस को ही रसराज, रसपति कहा जाता है। और सर्वश्रेष्ठ रस की संज्ञा किसको दी गई है? श्रृंगार रस को दी गई है। इसका आंसर क्या हो जाएगा? Option A. Next question पर बढ़ते हैं हम। संचारी भावों की संख्या है। ऑप्शन ए है नौ, ऑप्शन बी क्या है तैतीस, ऑप्शन सी क्या है सोलह, ऑप्शन डी क्या है निन्यानवे। तो संचारी भावों की संख्या कितनी होती है रसों में? तैतीस। कितनी संख्या बताई गई है? तैतीस संख्या बताई गई है। और इसमें जो दिया है ना नौ, तो नौ किसकी संख्या बताई गई है? स्थायी भावों की संख्या बताई गई है। और तैतीस बताई गई है संचारी भावों की संख्या बताई गई है। संचारी भाव किनको कहते हैं? जो मन में संचरण करने वाले, यानी आने जाने वाले भावों को क्या कहते हैं? संचारी भाव कहते हैं। इसका आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन बी इसका सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पर बढ़ते हैं अब हम। भरत मुनि के रससूत्र में निम्नलिखित में से किसका उल्लेख नहीं है? ऑप्शन ए क्या है? स्थायी भाव, ऑप्शन बी है शांत, और ऑप्शन सी क्या है अनुभाव, और ऑप्शन डी क्या है व्यभिचारी भाव। तो भरत मुनि का जो रससूत्र है, रससूत्र क्या है? विभानुभाव व्यभिचारी संयोगाद रस निष्पत्ति। ही ये क्या है? भरत मुनि का रससूत्र है जिसमें रस की निष्पत्ति के बारे में बताया गया है। लेकिन उन्होंने उल्लेख किसका नहीं किया है? स्थायी भाव का उल्लेख नहीं किया है। इसका आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन ए इसका सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पर बढ़ते हैं अब हम। भरत मुनि के अनुसार रसों की संख्या है। ऑप्शन ए क्या है? आठ, ऑप्शन बी है नौ, ऑप्शन सी क्या है ग्यारह, और ऑप्शन डी क्या है दस। तो भरत मुनि के अनुसार रसों की संख्या कितनी है? भरत मुनि ने रसों की संख्या बताई है आठ। कितनी बताई है? आठ। ऑप्शन ए इसका क्या हो जाएगा? सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पर बढ़ते हैं हम। किस रस का स्थायी भाव निर्वेद है? ऑप्शन ए क्या है? भक्ति रस, ऑप्शन बी है शांत रस, ऑप्शन सी क्या है वात्सल्य रस, ऑप्शन डी क्या है श्रृंगार रस। तो निर्वेद किसका स्थायी भाव होता है? शांत रस का होता है इसका। शांत रस का क्या होता है? निर्वेद क्या होता है? स्थायी भाव होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन पर बढ़ते हैं हम।
भरत के रस सूत्र में निम्नलिखित में से किसका उल्लेख नहीं है? उन्होंने अपने रस सूत्र में किसका उल्लेख नहीं किया है, ये बताना है हमें इसमें। तो ऑप्शन ए क्या है? विभाव। ऑप्शन बी है अनुभाव। ऑप्शन सी क्या है? स्थायी भाव। ऑप्शन डी क्या है? संचारी भाव। तो उन्होंने किसका उल्लेख नहीं किया है? स्थायी भाव का उल्लेख नहीं किया है अपने रस सूत्र में। नेक्स्ट क्वेश्चन पर बढ़ते हैं हम। बीभत्स रस का स्थायी भाव है। ऑप्शन ए क्या है? भय। ऑप्शन बी क्या है? निर्वेद। ऑप्शन सी क्या है? जुगुप्सा। ऑप्शन डी है घृणा। तो बीभत्स का स्थायी भाव बताना है इसमें हमें। बीभत्स का स्थायी भाव होता है जुगुप्सा। क्या होता है? जुगुप्सा या फिर घृणा। क्या बोल सकते हैं? जुगुप्सा या फिर घृणा इसका स्थायी भाव हो जाएगा। ऑप्शन सी इसका सही आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पर बढ़ते हैं अब हम। संचारी भावों की कुल संख्या है। ऑप्शन ए क्या है? आठ। ऑप्शन बी है नौ। ऑप्शन सी क्या है? तैंतीस। ऑप्शन डी है छत्तीस। तो संचारी भावों की संख्या कितनी बताई गई है? बताई गई है तैंतीस। जो मन में विचरण करने वाले यानी आने जाने वाले, संचरण करने वाले भावों को कहते हैं संचारी भाव। इनकी संख्या बताई गई है तैंतीस। तो ऑप्शन सी इसका क्या हो जाएगा? सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पर बढ़ते हैं अब हम। वाक्यम रसात्मकम काव्यम कहे कहने वाले आचार्य हैं। ऑप्शन ए क्या है? मम्मट। ऑप्शन बी है विश्वनाथ। ऑप्शन सी क्या है? ऑप्शन सी है भरत। ऑप्शन डी है राजशेखर। क्या है? राजशेखर। तो इसका सही आंसर हो जाएगा विश्वनाथ। क्या हो जाएगा इसका आंसर? विश्वनाथ। ऑप्शन बी इसका सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पर बढ़ते हैं हम। केशव कही न जाई का कहिए, देखत तब रचना विचित्र अति समुझी मन ही मन रहिए। इसमें बताना है हमें रस बताना है, कौन सा रस होगा। तो इसमें रस कौन सा होगा? ऑप्शन ए क्या है? रौद्र रस। ऑप्शन बी है शांत रस। ऑप्शन सी क्या है? भयानक रस। और ऑप्शन डी है अद्भुत रस। तो इसमें कौन सा रस हो जाएगा? केशव कहीं ना जाई का कहिए में अद्भुत रस हो जाएगा। इसका आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन डी यानी अद्भुत रस। नेक्स्ट क्वेश्चन पर बढ़ते हैं हम।
जह तह मज्जा मास रचिर लखी परत बगारे, जित जित छिटके हाड़ सेत कहूँ कहूँ रत नारे। इस अवतरण में क्या करना है हमें? रस बताना है, कौन सा रस होगा। पहला ऑप्शन क्या है? बीभत्स, ऑप्शन बी है अद्भुत, और ऑप्शन सी क्या है? भयानक रस, ऑप्शन डी क्या है? हास्य रस। तो इसको पढ़ने के बाद हमें समझ में आ रहा है कि इसमें कौन सा रस हो जाएगा? बीभत्स रस हो जाएगा। इस अवतरण में कौन सा रस हो जाएगा? बीभत्स रस हो जाएगा। ऑप्शन ए इसका सही आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पर बढ़ते हैं अब हम। रौद्र रस का स्थायी भाव क्या है? ऑप्शन ए है उत्साह, ऑप्शन बी क्या है विस्मय, ऑप्शन सी क्या है क्रोध, ऑप्शन डी है भय। तो रौद्र का हमें क्या बताना है? स्थायी भाव बताना है। रौद्र का स्थायी भाव होता है क्रोध। रौद्र का स्थायी भाव क्या हो जाता है? क्रोध। ऑप्शन सी इसका सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पर बढ़ते हैं हम। जो भाव मन में केवल अल्पकाल तक संचरण करके चले जाते हैं उन्हें कहा जाता है। ऑप्शन ए है संचारी भाव, ऑप्शन बी है अनुभाव, ऑप्शन सी क्या है स्थायी भाव, ऑप्शन डी है विभाव। तो इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? संचारी भाव। अल्पकाल के लिए संचरण करके चले जाते हैं उनको कहते हैं संचारी भाव। ऑप्शन ए इसका सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पर बढ़ते हैं हम। शांत रस का स्थायी भाव है। ऑप्शन ए है ग्लानि, ऑप्शन बी है निर्वेद, ऑप्शन सी क्या है रति, ऑप्शन डी है श्रृंगार। तो शांत रस का स्थायी भाव क्या हो जाएगा? निर्वेद। क्या हो जाएगा? निर्वेद। ऑप्शन बी इसका सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पर बढ़ते हैं अब हम। नेक्स्ट क्वेश्चन है, श्रृंगार रस का स्थायी भाव है। ऑप्शन ए है प्रेम, ऑप्शन बी क्या है रास, और ऑप्शन सी है उत्साह, ऑप्शन डी क्या है शोक। तो श्रृंगार रस का स्थायी भाव क्या हो जाएगा? प्रेम यानी रति। इसका स्थायी भाव क्या हो जाएगा? प्रेम या फिर रति। ऑप्शन ए इसका सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पर बढ़ते हैं अब हम। जुगुप्सा किस रस का स्थायी भाव है? ऑप्शन ए है बीभत्स, ऑप्शन बी क्या है रौद्र, ऑप्शन सी है अद्भुत, ऑप्शन डी क्या है भयानक। जुगुप्सा किस रस का स्थायी भाव है ये पूछा है हमसे। तो जुगुप्सा किसका स्थायी भाव है? बीभत्स का। बीभत्स रस का जो स्थायी भाव होता है वो जुगुप जुगुप्सा भी हो सकता है और घृणा भी हो सकता है।
नेक्स्ट क्वेश्चन पर बढ़ते हैं हम। किस रस को रसराज कहा जाता है? ऑप्शन ए है वीर रस, ऑप्शन बी क्या है हास्य रस, ऑप्शन सी क्या है श्रृंगार रस, ऑप्शन डी क्या है शांत रस। तो रसराज या रसपति किस रस को, किस रस को कहा जाता है? श्रृंगार रस को कहा जाता है। ऑप्शन सी क्या हो जाएगा इसका सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पर बढ़ते हैं हम। निम्नलिखित पंक्तियों में कौन सा रस है? एक और अजगर ही लखी, एक और मृगराय, विकल बटोही बीच ही परियो मूर्छा खाए। इसमें बताना है हमें, रस बताना है कौन सा रस होगा। ऑप्शन ए क्या है? भयानक रस, ऑप्शन बी है करुण, ऑप्शन सी क्या है शांत, और ऑप्शन डी क्या है भक्ति। तो कौन सा रस हो जाएगा इसमें? भयानक रस हो जाएगा। ऑप्शन ए इसका क्या हो जाएगा? सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पर बढ़ते हैं अब हम। अखियां हरि दर्शन की भूखी, कैसे रहे रूप रस रांची ए बतियां सुनी रूखी। उपर्युक्त पंक्ति में कौन सा रस है? अखियां हरि दर्शन को भूखी। ऑप्शन ए क्या है? वीर रस, ऑप्शन बी क्या है? वियोग श्रृंगार रस, ऑप्शन सी क्या है? शांत रस, और ऑप्शन डी क्या है? संयोग श्रृंगार रस। तो अखियां हरि दर्शन को भूखी, इस लाइन को पढ़ के ही हमें समझ में आ रहा है कि इसमें कौन सा रस हो जाएगा? वियोग श्रृंगार रस। कौन सा रस हो जाएगा? वियोग श्रृंगार रस। ऑप्शन डी बी इसका सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पर बढ़ते हैं अब हम। विस्मय स्थायी भाव किस रस में होता है? ऑप्शन ए क्या है? हास्य, ऑप्शन बी है शांत, ऑप्शन सी क्या है? अद्भुत, ऑप्शन डी है बीभत्स। विस्मय स्थायी भाव किस रस में होता है ये बताना है हमें, यानी ऑप्शन सी इसका सही आंसर होगा। अद्भुत का जो होता है, अद्भुत रस होता है, उसका स्थायी भाव क्या होता है? विस्मय या फिर आश्चर्य स्थायी भाव होता है। ऑप्शन सी इसका सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पर बढ़ते हैं अब हम। करुण रस का स्थायी भाव क्या है? ऑप्शन ए क्या है? रति, ऑप्शन बी क्या है? हास्य, ऑप्शन सी है उत्साह, ऑप्शन डी क्या है? शोक। तो करुण रस का स्थायी भाव क्या हो जाएगा? शोक। शोक रस का जो है, करुण रस का स्थायी भाव है वो हो जाएगा शोक। रति किसका स्थायी भाव होता है? श्रृंगार रस का। हास्य किसका स्थायी भाव होता है? हास्य रस का। और उत्साह किसका स्थायी भाव होता है? वीर रस का स्थायी भाव होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन पर बढ़ते हैं हम।
अमरस क्या है? एक काव्य दोष, एक संचारी भाव, एक काव्य गुण, एक अलंकार। तो अमरस बताना है क्या है। अमरस क्या है? एक संचारी भाव है। संचारी भावों की कितनी संख्या बताई गई है? तैतीस संख्या बताई गई है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन बी, संचारी भाव आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पर बढ़ते हैं अब हम। मन रे तन कागद का पुतला, लागे बूंद विनसी जाए छिन में, गरब करें क्यों इतना। तो इन पंक्तियों में कौन सा रस है हमें ये बताना है। ऑप्शन ए है भक्ति रस, ऑप्शन बी क्या है श्रृंगार रस, ऑप्शन सी क्या है करुण रस, ऑप्शन डी क्या है शांत रस। तो <clears throat> इसमें हो जाएगा शांत रस, इसका आंसर हो जाएगा। कौन सा रस होगा इसमें? शांत रस हो जाएगा आंसर डी। नेक्स्ट क्वेश्चन पर बढ़ते हैं अब हम। विभानुभाव व्यभिचारी संयोगात्र निष्पत्ति को प्रतिपादित किया है, किसने इस रस रस सूत्र को बताया है? ऑप्शन ए क्या है दंडी ने, ऑप्शन बी है भरत मुनि ने, ऑप्शन सी है वामन ने और ऑप्शन डी क्या है अभिनव गुप्त ने। तो किसने इस रस को बताया, रस सूत्र को? भरत मुनि ने इस रस सूत्र को बताया है। नेक्स्ट क्वेश्चन पर बढ़, नेक्स्ट क्वेश्चन है, सेम ही क्वेश्चन खैर आ गया है, फिर से खैर रिवाइज कर लेते हैं इसको। विवाहानुभाव व्यभिचारी संयोगात्र रस निष्पत्ति सूत्र किस आचार्य का है? भट्ट लोल्लट, आचार्य भरत मुनि, भट्ट नायक, अभिनव गुप्त। तो किसका सूत्र है ये? आचार्य भरत मुनि का रस सूत्र है। ऑप्शन बी इसका क्या हो जाएगा? सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पर बढ़ते हैं अब हम। भरत मुनि ने रससूत्र का विवेचन अपने किस ग्रंथ में किया है? नाट्य दर्पण ऑप्शन ए, या फिर ऑप्शन बी नाट्य शास्त्र, ऑप्शन सी हृदय दर्पण, ऑप्शन डी क्या है इनमें से कोई नहीं। तो इन्होंने इन्होंने किस ग्रंथ में अपना इस रस सूत्र का विवेचन किया है? नाट्य रस शास्त्र में। किसमें किया है? नाट्य शास्त्र। ऑप्शन बी इसका क्या हो जाएगा? सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पर बढ़ते हैं अब हम। विभाव, अनुभाव और व्यभिचारी भावों के संयोग से रस की निष्पत्ति होती है, किसका कथन है? ऑप्शन ए क्या है? भामह, ऑप्शन बी है भरत, ऑप्शन सी है मम्मट और ऑप्शन डी क्या है? जगन्नाथ। तो विभाव, अनुभाव, व्यभिचारी भावों से रस की निष्पत्ति होती है, यह कहा था भरत मुनि ने। किसका कथन है ये? भरत मुनि, यानी ऑप्शन बी क्या हो जाएगा? इसका सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पर बढ़ते हैं अब हम।
आचार्य भरत ने किस रस को नाट्य प्रयोग में स्वीकार नहीं किया है? ऑप्शन ए है शांत, ऑप्शन बी है करुण और ऑप्शन सी क्या है भयानक, ऑप्शन डी है अद्भुत। तो भरत मुनि ने किस रस को नाट्य में प्रयोग नहीं किया है? शांत रस को प्रयोग नहीं किया है। ऑप्शन ए उसका क्या हो जाएगा? सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पर बढ़ते हैं हम। रस की संख्या आठ किसने मानी है? Option A Mammata, option B Vishwanath, option C Bharat Muni और ऑप्शन डी क्या है? अभिनव गुप्त। तो किसने संख्या मानी है? भरत मुनि ने रसों की संख्या आठ मानी है। ऑप्शन सी इसका क्या हो जाएगा? सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पर बढ़ते हैं अब हम। विशेष रूप से जो भावों को प्रकट करते हैं उन्हें कहते हैं। ऑप्शन ए अनुभाव, ऑप्शन बी क्या है? संचारी भाव, ऑप्शन सी विभाव, ऑप्शन डी स्थायी भाव। तो जो भावों को प्रकट करते हैं उन्हें कहते हैं विभाव। तो ऑप्शन सी इसका क्या हो जाएगा? सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पर बढ़ते हैं अब हम। भाव शांति, भाव संधि और भाव सबलता का संबंध भाव के किस भेद से है? ऑप्शन ए क्या है? अनुभाव, ऑप्शन बी स्थायी भाव, ऑप्शन सी है विभाव, ऑप्शन डी क्या है? संचारी भाव। तो किससे संबंध है? संचारी भाव से इसका संबंध है। ऑप्शन डी क्या हो जाएगा? इसका सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पर बढ़ते हैं अब हम। वाणी और अंगों के अभिनव द्वारा जिनसे प्रकट हो वे हैं। ऑप्शन ए क्या है? संचारी भाव, ऑप्शन बी है विभाव, ऑप्शन सी क्या है? अनुभाव और ऑप्शन डी है भाव। तो वाणी और अंगों के अभिनय द्वारा जिनसे प्रकट हो वे हैं अनुभाव। ऑप्शन सी इसका क्या हो जाएगा? सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पर बढ़ते हैं अब हम। अनुभावों के कितने भेद होते हैं? अनुभावों के भेद बताने हैं हमें। ऑप्शन ए क्या है? दो, ऑप्शन बी तीन, ऑप्शन सी चार और ऑप्शन डी क्या है? छः। तो अनुभावों के भेद होते हैं वो होते हैं चार। कितने होते हैं? चार, यानी ऑप्शन सी इसका सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पर बढ़ते हैं अब हम। वेपथु कैसा अनुभाव है? ऑप्शन ए है आंगिक, ऑप्शन बी वाचिक, ऑप्शन सी सात्विक, ऑप्शन डी बौद्धिक। तो वेपथु कैसा अनुभाव है? सात्विक अनुभाव है। ऑप्शन सी इसका सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पर बढ़ते हैं अब हम।
अनुभाव के दो भेद होते हैं। ऑप्शन ए क्या है? कायिक और वाचिक। ऑप्शन बी सात्विक और वाचिक। ऑप्शन सी कायिक और सात्विक और ऑप्शन डी सात्विक और मानसिक। तो अनुभाव के दो भेद कौन से होंगे? कायिक और सात्विक। कौन से? कायिक और सात्विक, यानी ऑप्शन सी इसका सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पर बढ़ते हैं हम। ज्यों ज्यों पटु झटकती हटती हंसती नचावती नैन, त्यों त्यों निपट उदरहु फगुआ देत वने ना। तो इसमें बताना है कौन सा अनुभाव है? वाचिक अनुभाव, कायिक अनुभाव और मानसिक अनुभाव और सात्विक अनुभाव। तो ज्यों ज्यों पटु झटकती हटती हंसती नचावती नैन, तो इसमें अनुभाव हो जाएगा कायिक अनुभाव। ऑप्शन बी इसका क्या हो जाएगा? सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पर बढ़ते हैं हम। आचार्य देव ने किस भाव को चौंतीसवां संचारी भाव कहा है? ऑप्शन ए क्या है? छल। ऑप्शन बी क्या है? स्मृति। ऑप्शन सी क्या है? पुलक। ऑप्शन डी क्या है? रोमांच। तो चौंतीसवां संचारी भाव किसको कहा है आचार्य देव जी ने? कहा है छल को। ऑप्शन ए क्या हो जाएगा? इसका सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पर बढ़ते हैं हम। रसों के संचारी भावों की कुल संख्या होती है। रसों के संचारी भाव की संख्या पूछी गई है इसमें, तो कितनी होती है? ऑप्शन ए है तेईस, ऑप्शन बी सत्ताईस, ऑप्शन सी तैंतीस और ऑप्शन डी क्या है? सैंतीस। तो कितनी संख्या होती है? ऑप्शन सी यानी तैंतीस संख्या होती है। संचारी भावों की संख्या कितनी होती है? तैंतीस होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन पर बढ़ते हैं हम। संचारी भावों की संख्या मानी गई है बत्तीस, तीस या फिर चौंतीस या फिर तैंतीस। कितनी संख्या मानी गई है? ऑप्शन डी यानी तैंतीस संख्या मानी गई है संचारी भावों की। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर बढ़ते हैं हम। संचारी भावों की कितनी संख्या होती है? ये फिर से वही वही क्वेश्चन आ गया है। ऑप्शन ए क्या है? दस और ऑप्शन बी क्या है? नौ, ऑप्शन सी है तैंतीस और ऑप्शन डी क्या है? पच्चीस। तो संचारी भावों की संख्या कितनी होती है? तैंतीस संख्या होती है। कितनी होती है? तैंतीस, यानी ऑप्शन सी इसका क्या हो जाएगा? सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पर बढ़ते हैं हम। वीर रस का स्थायी भाव है। वीर रस का स्थायी भाव बताना है हमें। ऑप्शन ए क्या है? शोक। ऑप्शन बी है भय। ऑप्शन सी है उत्साह। ऑप्शन डी है निर्वेद। तो वीर रस का स्थायी भाव क्या होता है? उत्साह। क्या होता है? उत्साह। शोक किसका स्थायी भाव होता है? शोक होता है करुण रस का। भय किसका स्थायी भाव होता है? भयानक रस का। निर्वेद किसका स्थायी भाव होता है? शांत रस का। उत्साह किसका स्थायी भाव होता है? वीर रस का। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन सी यानी उत्साह हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पर बढ़ते हैं अब हम।
वीर रस का स्थायी भाव है। ऑप्शन ए स्फूर्ति, ऑप्शन बी युद्ध, ऑप्शन सी उत्साह और ऑप्शन डी विरक्ति। तो वीर रस का स्थायी भाव क्या होता है? उत्साह, यानी ऑप्शन सी इसका सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पर बढ़ते हैं अब हम। वीरों का कैसा हो बसंत किस रस की सृष्टि हुई है? ऑप्शन ए वीर रस, ऑप्शन बी श्रृंगार रस, ऑप्शन सी अद्भुत रस और ऑप्शन डी बीभत्स रस। तो वीरों का कैसा हो बसंत वीर रस किसकी उत्पत्ति हुई है? वीर रस, यानी इसमें कौन सा रस हुआ? ऑप्शन ए वीर रस। नेक्स्ट क्वेश्चन पर बढ़ते हैं हम। किस रस का संचारी भाव उग्रता, गर्व, हर्ष आदि हैं? इनके संचारी भाव होंगे उग्रता, गर्व और हर्ष। ऑप्शन ए क्या है? श्रृंगार रस, ऑप्शन बी वीर, ऑप्शन सी वात्सल्य और ऑप्शन डी रौद्र। तो आ, किसके संचारी भाव होंगे ये? वीर रस के संचारी भाव होंगे। ऑप्शन बी इसका क्या हो जाएगा? सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पर बढ़ते हैं हम। बीभत्स का स्थायी भाव है। ऑप्शन ए शोक और ऑप्शन बी विस्मय, ऑप्शन सी जुगुप्सा और ऑप्शन डी अद्भुत। तो बीभत्स का स्थायी भाव क्या हो जाएगा? जुगुप्सा या फिर घृणा। क्या हो जाएगा? जुगुप्सा या फिर घृणा। ऑप्शन सी इसका सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पर बढ़ते हैं हम। बीभत्स रस का स्थायी भाव है। ऑप्शन ए क्या है? विस्मय, ऑप्शन डी बी क्या है? विशेषोक्ति और ऑप्शन सी क्या है? जुगुप्सा और ऑप्शन डी क्या है? निर्वेद। तो बीभत्स का स्थायी भाव क्या हो जाएगा? जुगुप्सा, यानी ऑप्शन सी इसका सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पर बढ़ते हैं अब हम। जुगुप्सा का स्थायी भाव होता है। जुगुप्सा का अब हमसे स्थायी भाव पूछा है। ऑप्शन ए वीर रस, ऑप्शन बी रौद्र रस, ऑप्शन सी अद्भुत रस, ऑप्शन डी बीभत्स रस। तो जुगुप्सा का स्थायी भाव क्या होता है? बीभत्स रस। ऑप्शन डी क्या हो जाएगा? इसका सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पर बढ़ते हैं अब हम। अद्भुत रस का स्थायी भाव है। ऑप्शन ए क्या है? जुगुप्सा, ऑप्शन बी क्रोध, ऑप्शन सी विस्मय, ऑप्शन डी निर्वेद। अद्भुत रस का स्थायी भाव हमें बताना है। अद्भुत रस का स्थायी भाव होगा विस्मय या फिर आश्चर्य। क्या हो जाएगा? विस्मय या फिर आश्चर्य। ऑप्शन सी इसका सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पर बढ़ते हैं हम। अद्भुत रस <clears throat> का स्थायी भाव क्या हो <clears throat> क्या है? ऑप्शन ए है विस्मय, ऑप्शन बी है क्रोध, ऑप्शन सी क्या है? उत्साह, ऑप्शन डी है जुगुप्सा। तो अद्भुत का क्या करना है हमें? स्थायी भाव बताना है। तो अद्भुत का स्थायी भाव होता है विस्मय। ऑप्शन ए इसका क्या हो जाएगा? सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पर बढ़ते हैं हम। विस्मय या आश्चर्य किस रस का स्थायी भाव है?
ऑप्शन ए क्या है? वीर रस। ऑप्शन बी क्या है? हास्य रस। ऑप्शन सी अद्भुत रस। ऑप्शन डी रौद्र रस। तो विस्मय का विस्मय या फिर आश्चर्य किस रस का स्थायी भाव हो जाएगा? अद्भुत रस का। ऑप्शन सी इसका क्या हो जाएगा? सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पर बढ़ते हैं हम। शांत रस का स्थायी भाव है। ऑप्शन ए क्या है? रति। ऑप्शन बी क्या है? शोक। ऑप्शन सी निर्वेद। ऑप्शन डी विस्मय। तो शांत रस का स्थायी भाव क्या हो जाएगा? निर्वेद। ऑप्शन सी इसका क्या हो जाएगा? सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पर बढ़ते हैं हम। निर्वेद स्थायी भाव है। ऑप्शन ए रौद्र रस का, ऑप्शन बी शांत रस का, ऑप्शन सी करुण रस का और ऑप्शन डी भयानक रस का। तो निर्वेद स्थायी भाव किसका हो जाएगा? शांत रस का स्थायी भाव हो जाएगा। ऑप्शन बी क्या हो जाएगा? इसका सही आंसर हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पर बढ़ते हैं अब हम। राम को रूप निहारती जानकी कंकन के नग की परचाही फरचाही। उपर्युक्त पंक्ति में कौन सा रस है? ऑप्शन ए क्या है? हास्य रस। ऑप्शन बी है करुण रस। ऑप्शन सी क्या है? शांत रस। ऑप्शन डी है श्रृंगार रस। तो राम को रूप निहारती जानकी कंकन के नग की परछाई, तो इसमें रस हो जाएगा श्रृंगार रस, संयोग श्रृंगार रस हो जाएगा इसमें। ऑप्शन डी इसका सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पर बढ़ते हैं हम। श्रृंगार रस का स्थायी भाव है। ऑप्शन ए क्या है? शोक। ऑप्शन बी है रति और ऑप्शन सी क्या है? हास। ऑप्शन डी क्या है? उत्साह। श्रृंगार रस का स्थायी भाव क्या हो जाएगा? ऑप्शन बी यानी रति। रति इसका सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पर बढ़ते हैं। श्रृंगार रस का स्थायी भाव है। ऑप्शन ए रति, ऑप्शन बी क्या है? हास, ऑप्शन सी है शोक, ऑप्शन डी क्या है? निर्वेद। तो श्रृंगार रस का स्थायी भाव क्या होता है? रति। इसका सही आंसर क्या हो जाएगा? रति। ऑप्शन ए इसका सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पर बढ़ते हैं हम। मेरो तो गिरधर गोपाल दूसरो न कोई, जाके सिर मोर मुकुट मेरो पति सोई। तो ये लाइन बतानी है हमें, इसमें कौन सा रस है? पहला ऑप्शन क्या है? श्रृंगार रस। ऑप्शन बी है हास्य रस। ऑप्शन सी क्या है? करुण रस। और ऑप्शन डी क्या है? शांत रस। इसमें पहले पढ़ते हैं, मेरो तो गिरधर गोपाल दूसरों ना कोई, यानी ये मीरा जी की लाइनें हैं। इन्होंने कहा है कि मेरो तो पति, मेरो पति कौन होगा? गिरधर गोपाल, कृष्ण जी के लिए बोला है। ऑप्शन ए क्या हो जाएगा? इसका सही आंसर हो जाएगा श्रृंगार रस। नेक्स्ट क्वेश्चन पर बढ़ते हैं अब हम।
विप्रलंब श्रृंगार में वियोग की कितनी दशाएं मानी गई हैं? ऑप्शन ए दस, ऑप्शन बी क्या है बारह है, ऑप्शन सी चौदह है और ऑप्शन डी सोलह है। तो विप्रलंब श्रृंगार में वियोग की दशाएं मानी गई हैं दस। ऑप्शन ए इसका क्या हो जाएगा? सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पर बढ़ते हैं अब हम। किस रस का संचारी उद्दीपन विभाव बादल की घटाएं, कोयल का बोलना, बसंत ऋतु आदि के होते हैं? तो ऑप्शन ए क्या है? श्रृंगार, ऑप्शन बी वात्सल्य, ऑप्शन सी अद्भुत और ऑप्शन डी क्या है? शांत। तो बादल की घटाएं और कोयल का बोलना और वसंत ऋतु ये होते हैं श्रृंगार रस में संचारी भाव, है ना। ऑप्शन ए इसका क्या हो जाएगा? सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पर बढ़ते हैं अब हम। नेक्स्ट क्वेश्चन है, फाड़ी नखन सब अंतरण रुधिर मवाद निकारी, लेपति अपने मुखनी पे हर्षि प्रेतगण नारी। उपर्युक्त पंक्तियों में कौन सा स्थायी भाव है? इसमें स्थायी भाव पूछा है। तो ऑप्शन ए क्या है? भय, ऑप्शन बी है जुगुप्सा और ऑप्शन सी क्या है? विस्मय और ऑप्शन डी क्या है? निर्वेद। तो तो इसमें इसको पढ़ने के बाद इसका भावार्थ क्या निकलता है कि फाड़ी नखन शव अंतिण, सब सबों को क्या किया है? फाड़ा गया है, मवाद निकारी और प्रेतगण हर्ष हर्षी प्रेतगण नारी। कौन प्रसन्न हो रहा है? प्रेतगण और नारी। तो इसमें स्थायी भाव जो है वो कौन सा निकल रहा है? जुगुप्सा। कौन सा निकल रहा है? जुगुप्सा, यानी ऑप्शन डी, ऑप्शन बी इसका सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पर बढ़ते हैं अब हम। विंध्य के वासी उदासी तपोव्रतधारी महाबिनु नारी दुखारी। उपर्युक्त पंक्तियों में कौन सा रस हो जाएगा? ऑप्शन ए क्या है? श्रृंगार रस, ऑप्शन बी है करुण रस, ऑप्शन सी क्या है? हास्य रस, ऑप्शन डी क्या है? वीर रस। तो विंध्य के वासी उदासी तपोव्रतधारी, इसमें हो जाएगा हास्य रस हो जाएगा। ऑप्शन सी इसका क्या हो जाएगा? सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पर बढ़ते हैं हम। आधा पात बबूल का तामे तनिक पिशान, लाल जी करने लगे छठे क्षमा से दान। उपर्युक्त दोहे में कौन सा रस है? श्रृंगार रस, वीर, ऑप्शन सी करुण या फिर हास्य। तो कौन सा रस हो जाएगा इसमें? हास्य रस हो जाएगा। हास्य रस का स्थायी भाव क्या होता है? हास्य। नेक्स्ट क्वेश्चन पर बढ़ते हैं हम।
जो तुम्हार अनुशासन पावे, कंदुक इव ब्रह्मांड हुटावे, कांचो घट डारो फोरी, रोको मेरु मुलक जिमि तोरी। उपर्युक्त पंक्तियों में कौन सा रस है? ऑप्शन ए क्या है? वीर रस। और ऑप्शन बी क्या है? रौद्र रस। ऑप्शन सी क्या है? हास्य रस। ऑप्शन डी क्या है? अद्भुत रस। तो इसमें कौन सा आंसर हो जाएगा? ऑप्शन बी यानी रौद्र रस। रौद्र रस का स्थायी भाव क्या होता है? क्रोध। नेक्स्ट क्वेश्चन पर बढ़ते हैं हम। राग है कि रूप है कि रस है कि जस है कि तन है कि मन है कि प्राण है कि प्यारी है। उपर्युक्त पंक्तियों में रस बताना है हमें। ऑप्शन ए क्या है? श्रृंगार रस। और ऑप्शन बी क्या है? वात्सल्य रस। और ऑप्शन सी क्या है? अद्भुत रस। ऑप्शन डी क्या है? शांत रस। तो इसमें कौन सा रस हो जाएगा? अद्भुत रस हो जाएगा। ऑप्शन सी इसका क्या हो जाएगा? सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पर बढ़ते हैं हम। समरस थे जड़ या चेतन, सुंदर साकार बना था, चेतनता एक विलसती, आनंद अखंड घना था। इन पंक्तियों में कौन सा रस है? ऑप्शन ए क्या है? श्रृंगार रस। ऑप्शन बी करुण रस। और ऑप्शन सी शांत रस। और ऑप्शन डी क्या है? भयानक रस। तो इसमें कौन सा रस हो जाएगा? शांत रस। ऑप्शन सी इसका क्या हो जाएगा? सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पर बढ़ते हम। दुख ही जीवन की कथा रही, क्या कहूँ आज जो नहीं कही। उपरोक्त पंक्तियों में कौन सा रस है? तो ऑप्शन ए क्या है? करुण रस। और ऑप्शन बी क्या है? श्रृंगार रस। ऑप्शन सी अद्भुत रस। ऑप्शन डी वीभत्स रस। तो इसमें एक लाइन आई थी ना पहली, दुख ही जीवन की कथा रही। दुख यानी दुख शब्द से हमें पता चल रहा है इसमें कौन सा रस हो जाएगा? करुण रस। करुण रस का जो स्थायी भाव होता है वो क्या होता है? शोक। ऑप्शन ए इसका सही आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन पर बढ़ते हैं। अभी तो मुकुट बंधाता माथ, हुए कल ही हल्दी के हाथ, खुले भी ना थे लाज के बोल, खिले थे चुंबन शून्य कपोल। इस, इसमें क्या करना है हमें? रस बताना है। तो अभी तो मुकुट बंधाता माथ है और कल ही हल्दी के हाथ। इन शब्दों से हमें पता चल रहा है इसमें है करुण रस। कौन सा रस हो जाएगा इसमें? करुण रस, क्योंकि इसमें एक दुख भरी बात बात बताई जा रही है। इसमें आंसर हो जाएगा करुण रस का। तो ये थे हमारे टॉप हंड्रेड क्वेश्चंस रस के। उम्मीद है आपने इस क्वेश्चंस को किया होगा, अपने आप से खुद से करने की कोशिश की होगी। वीडियो अगर आपको अच्छा लगा है तो आप वीडियो को लाइक कर सकते हैं, अपने किसी स्टडी ग्रुप में इस वीडियो को शेयर भी कर सकते हैं और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए। धन्यवाद।